आश्वगंधा और दूद को साथ में सेवन करने से आपकी सेहत को कई लाब मिलते हैं। आश्वगंधा और दूद को साथ में सेवन करने से आपका पाचन तंत्र तीक रहेंगे इसके अलाबा दूद और अश्वगंधा के सेवन से आपकी हदिया भी मजबूत रहती हैं। अगर आपका इम्यून सिस्टम मजबूत होता है तो आप कई बीमारियों से बच सकते हैं। दरसल दूद और अश्वगंधा में विटामिन, मिनरल्स और अंटियोक्सिदेंस पाए जाते हैं। जो शरीर को अंदर से मजबूत बनाते हैं। इसमें मौजूद प्रोटीन, फॉसफ़ोरस और कैल्शियम हट्यों को मजबूत बनाते हैं। यह जुनों की सूजन और दर्द से छुटकारा भी दिला सकता है। 4. अनिद्रा की समस्या, काम और अधिक स्ट्रेस की कारण से कई लोगों को रात में समय पर नीन नहीं आती है। ऐसे में उन्हें दूद और अश्वगंधा का सेवन जरूर करना चाहिए। इससे उन्हें रात में अच्छी नीन आती है। इसके लिए आप एक गिलास दूद में अश्वगंधा पाउडर मिला कर पी सकते हैं। ऐसा करने पर आपका अनिद्रा की समस्या ठीक हो सकती है। 5. कमजोरी दूर करें अश्वगंधा और दूद की सेवन से कमजोरी दूर होती है। यह अंद्रूनी ताकत बढ़ाने और दैनिक जीवन में बहतर करने के लिए शक्ती प्रदान करते हैं। इसलिए रुजाना आपको अश्वगंधा और दूद का सेवन करना चाहिए। अश्वगंधा और दूद का सेवन करने का तरीका। अश्वगंधा की सूखी हुई जड़ों को आप पीसकर पाउडर बना सकते हैं। रोज रात में सोने से पहले गुंदुने दूद में चार चुटी अश्वगंधा पाउडर डाल कर दिये। ऐसा करने पर आपको धेर सारे फायदे मिलेंगे। तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नहीं भूलिएगा। कल फिर मिलें ये एक दिल चप्स वीडियो में तब तक के लिए आप सब को इस वीडियो के अंतक बने रहने के लिए दिल के गहराई से धन्यवाद।